Hi, so in the last lab एक ज्योमेट्री का कमाल का क्वेश्चन फिर से करते हैं जो आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरह दिख सकता है, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ बना है तो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में दिखते हैं। और इस क्वेश्चन को मैंने Facebook और Telegram पे पहले ही पोस्ट कर रखा है, अगर आपने सॉल्व नहीं किया तो वहां पे जाके सॉल्व कीजिए। बहुत सारी एक्टिविटीज हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं in the last lap revision में, या इवन अगर आप प्रिपरेशन अभी स्टार्ट की हो तो भी आप इस दोनों ग्रुप को ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, बहुत कुछ आपको वहां पे सीखने का मौका मिलेगा। तो मैं स्क्रीन से हट जाता हूं। I want please pause the video and try to solve this basic question of geometry. So question क्या है, बहुत सिंपल सा है। You have a Triangle जिसके बीच में एक Rhombus दिया हुआ है, upper triangle and lower triangle का एरिया दिया हुआ है। आपको इस Triangle, इस Rhombus का एरिया निकालना है। Sometimes they can ask find the area of the complete triangle. Complete triangle का भी एरिया पूछ सकते हैं आपसे वो, मतलब this triangle area plus this triangle area plus rhombus. तो चलिए इसमें हम क्वेश्चन आपको कुछ पहले बताते हैं। आपको पता होना चाहिए कि अगर आपके किसी एक Triangle के अंदर Rhombus है ऑन द बेस, अगर आप बेस पे एक Rhombus क्रिएट करते हो, Rhombus का मतलब क्या होता है, we have a parallelogram with sides equal. हमारे पास क्या है, पैरेललोग्राम्स हैं जिसमें साइड्स इक्वल है। ये Rhombus ही नहीं हो, आप समटाइम्स ये बोल सकता है when you have a right angle triangle, आपके पास क्या हो, एक Right Angle Triangle हो जिसके अंदर क्या हो, Square हो। ये दोनों देख लीजिए, you have a right angle triangle जिसके अंदर क्या है, Square है। तो ये दोनों का होता है। इन विच अगर आपका अपर Triangle का एरिया x है एंड इस Triangle का एरिया y है, यहां पे इस Triangle का एरिया अगर मैं आपसे बोलूं x है और इस Triangle का एरिया y है, देख लीजिए मैं आपको कंडीशन फिर से रिपीट करता हूं, you have a Rhombus, आपके पास क्या होगा, Rhombus होगा, ये आपके पास क्या होगी, Square होगी inside a right angle triangle. Then the area of rhombus और the area of square is actually equal to 2 root x y, is actually equal to 2 root x y. इसे पता कर लो तो आप बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो क्वेश्चन को। तो मैं स्क्रीन सेट जाता हूं, मैं चाहता हूं कि आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं साइन कर दूं, that is the my signature, so that अगर आपके पास स्क्रीनशॉट रहे तो आप मुझे भी याद करते रहो। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप इसको प्लेलिस्ट में डाल लो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूंगा कि प्रूफ करके ये होता कैसे है। एनी how अगर हमें ये आउटकम पता है तो we can solve this question within second. तो चलो हमने पता कर लिया कि मेरा यही है। इस क्वेश्चन में क्या दिया है, ADE का एरिया 12 दिया हुआ है, दिस एरिया इज 27 दिया हुआ है और मुझे निकालना है इसका एरिया। तो we can say by that outcome this one is 2 into 12 को मैं 4 इंटू 3 लिख दूं, होगा क्या, 2 इंटू 12 इंटू 27, आप उसको भी कर सकते हो 4 इंटू 3 और 27 को 3 इंटू 9 लिख दूं, तो ये जो वैल्यू होगी 2, 4 से 2 निकलेगा, 9 से 3 निकलेगा, इंटू 3 हो जाएगा। This one is 36 is the answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, 36।
बस हार्डली 10 से 15 सेकंड का क्वेश्चन है, अगर आपको ये आउटकम पता हुआ तो। अब आप बोलेंगे सर आउटकम तो ठीक है, concept is the king, concept ही तो किंग होता है। तो मैं इस कॉन्सेप्ट इज द किंग को करना क्या है, समझना है कि एक्चुअली है क्या। तो मैं आपको दो तीन बातें बताता हूं कि अगर आपके पास पैरेललोग्राम है, मान लो कि क्या है पैरेललोग्राम, ये ए है, ये बी है, ये ए है, ये ए है और ये साइड बी है और लाइन क्या है पैरेलल है और ये एंगल क्या है थीटा है। तो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम क्या होता है A B sine theta, because triangle का जो एरिया होता है वो half A B sine theta होता है और दो Triangle बनते हैं तो ये बनता है। तो मैं आपसे बोल सकता हूं कि अगर पैरेललोग्राम है आपके पास और मैं पैरेललोग्राम को Rhombus बना दूं, अगर मैं पैरेललोग्राम को Rhombus बना दूं तो इसका जो एरिया है, एरिया को हमेशा डेल्टा से डिनोट करते हैं, ये हो जाएगा ए Square साइन थीटा। शायद आप इस पे समझ सकते हैं, मैंने कहा इसको समझ सकते हैं, ये पहला कॉन्सेप्ट है। दूसरा कॉन्सेप्ट मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर दो Triangle सिमिलर हैं, अगर दो Triangle सिमिलर हैं तो सिमिलैरिटी में हमें पता है कि अगर ये साइड m और ये साइड n है तो एरिया का जो रेशियो होगा वो होता है m square by N square, अगर सिमिलर है। अगर मैं निकालूं एरिया का रेशियो, मैं निकालूं एरिया का रेशियो, मैंने आपसे कहा बहुत अच्छी बात है। अगर मैं आपसे बोलूं, चलो इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं, बाद में हम इस फिगर को डिस्कस करेंगे, कि अगर मेरे पास दो सिमिलर ट्रायंगल्स हैं, इसका एरिया, अब एरिया मैं लिख रहा हूं m है और इसका एरिया क्या है n है, और ये दोनों Triangle क्या है सिमिलर हैं, तो इसका जो साइड रेशियो होगा, साइड का रेशियो मैं बोलूंगा वो रूट एम और रूट एन के रेशियो में होगा, ठीक है। और जब रेशियो को हम कॉमन फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये वैल्यूज में कन्वर्ट हो जाता है। तो मैं आपसे तीन बातें रिपीट करता हूं, मैंने जो आपको बतानी चाहिए इसे याद रखिएगा। पहली बात क्या है, Rhombus का जो एरिया है वो होता है ए Square साइन थीटा। दूसरी बात क्या है कि अगर आपके साइड्स का एरिया दिया हुआ है, मतलब एरिया ऑफ द Triangle दिया हुआ है, सिमिलैरिटी है, तो हम उसके रूट में एक्स मल्टीप्लाई करके कॉरस्पॉन्डिंग साइड निकाल सकते हैं। तो इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। बाकी हम आपसे बहुत ज्यादा कैलकुलेशन नहीं करवाना चाहता हूं मैं, आप बहुत कुछ लगा सकते हो। मैं आपसे जो सबसे बेसिक शॉर्टकट जो जा रहा है, शॉर्टकट नहीं बोलूंगा, जो कॉन्सेप्ट है मैं इसको यूज करता हूं। मान लो कि इस फिगर का एरिया एक्स है, इस फिगर का एरिया वाई है। मैंने कहा अच्छी बात है, मैंने इसको मान लिया। तो ये जो ए डी ई है एक्चुअली ई एफ सी के साथ सिमिलर है। आप बोलोगे कैसे, मैं बोलता हूं एंगल देखो, यहां पे अगर थीटा है तो ये एंगल थीटा होगा और ये एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा, बिकॉज पैरेलल लाइंस। तो मैंने कहा एक एंगल मेरा पैरेलल है, मैंने कहा कि अगर ये एंगल मेरा अल्फा है तो ये एंगल अल्फा होगा, पैरेलल लाइन, दो एंगल्स अगर आपके इक्वल है Triangle सिमिलर होता है। इनका एरिया एक्स है, इनका एरिया वाई है, तो साइड का जो रेशियो होगा, मैं साइड के रेशियो में बात करना चाहता हूं आपसे, वो क्या होगा, वो रूट एक्स और रूट वाई के रेशियो में होगा, रूट एक्स और रूट वाई के रेशियो में होगा। रेशियो में अगर मैं कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू कुछ मल्टीप्लाई कर दूं, अगर रेशियो में मैं कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू मल्टीप्लाई कर दूं तो आ जाएगा। शायद आपको ये दिख नहीं रहा होगा तो मैं इसको कलर चेंज कर देता हूं। This one is root x एम और ये रूट वाई एम है। मैंने कहा अच्छी बात है। अगर आपका ये area ratio of the similar triangle है तो आप इसको रूट एक्स रूट वाई के रेशियो में लेके जा सकते हैं। मैंने कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू एम मल्टीप्लाई कर दिया। मैंने जैसे ही इसको कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू एम मल्टीप्लाई किया, एरिया ऑफ rhombus मुझको पता है वो होता है side square, that is root x square into m square, मतलब साइड Square, या आप डायरेक्ट इसको लिख सकते हो। ये क्या हो जाएगा, root x side square into sine theta, यही है, which one is actually equal to x square, not x square but x, x into m square sine theta. कहीं से मुझे ये एम Square साइन थीटा मिल जाए तो मैं इस वैल्यूज को निकाल सकता हूं, बहुत इजीली मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूं। मैंने कहा चलो ठीक है, हम इसको क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। मैंने कहा कि अगर ये एरिया y है इस Triangle में, देखिएगा पहले तो हमने इस Triangle से यहां निकाला, यहां से rhombus का निकाला। अगर ये एरिया y है तो किसी भी Triangle में एरिया क्या होता है, half into base root y into base into sine, that is F E side F E into sine theta. मैंने कहा अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अब यहां से एफ ई की वैल्यू निकालते हैं। एफ ई ये टू ऊपर जाएगा, रूट वाई से रूट वाई कैंसिल आउट हो जाएगा, रूट वाई, और नीचे क्या आएगा, नीचे आएगा एम साइन थीटा। आपने कहा यहां से तो मुझको एक बात समझ में आ गई कि हमने साइड निकाल दिया। मैंने कहा ये rhombus है तो ये साइड इस साइड के बराबर होगा, rhombus में सारे साइड इक्वल होते हैं, बोले हाँ बराबर होगा, तो इसका जो वैल्यू होगा वो होगा रूट एक्स इंटू एम। मैंने कहा परफेक्टली फाइन, ये होगा। अब मैंने कहा कि मुझको चाहिए क्या, मुझको चाहिए एम Square साइन थीटा। तो इस एम साइन थीटा को अगर मैं उधर ले जाऊं तो यहां होगा एम Square साइन थीटा, और रूट एक्स को इधर ले जाए तो ये हो जाएगा root y upon root x. इस आउटकम के लिए हम परेशान हो रहे थे, और इस आउटकम को अगर मैं यहां पुट कर दूं तो ये हो जाएगा x into two into root y upon root x, root x से रूट एक्स कैंसिल होगा, two into root x into root y is the area of rhombus. ये क्या है, एरिया ऑफ rhombus है। सो हमारा जो एरिया ऑफ rhombus होगा वो हो जाएगा टू रूट एक्स वाई। और ये स्क्रीन पे पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपका पड़ा हुआ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कभी भी आपके पास किसी भी Triangle के अंदर rhombus ऑन अ साइड हो या Right Angle Triangle के अंदर Square हो, अपर Triangle और लोअर Triangle का एरिया दिया हुआ है, तो आप डायरेक्ट इस आउटकम से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। और यही तो हमारा क्वेश्चन था, यही तो हमारा क्वेश्चन था, और ये हम लोगों का आउटकम है। तो मैं चाहता हूं कि आप लास्ट मिनट पे परफेक्ट रिवीजन करते रहिए, तभी आप आगे बढ़िएगा। लास्ट मिनट या इवन आपने अगर अभी स्टार्ट किया है तो मुझे लगता है कि ये चैनल आपको परफेक्ट स्टार्ट दे सकता है। आप ग्रुप्स ज्वाइन कर लो, Facebook और Telegram, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं।
या अगर आप कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो AZUCATION डॉट कॉम पे जाके आप कोर्स अपना सर्च कर सकते हो कि कौन-कौन सा कोर्स आपके लिए है या आगे कौन सा कोर्स अगर आएगा उसकी आप इंक्वायरी कर सकते हो। Double nine zero five zero five zero one five nine पे आप यहाँ पे इंक्वायरी कर सकते हो। मैं आपको बोलता हूं कि आपका परफेक्ट इन्वेस्टमेंट होगा ये, आप इसके लिए रिग्रेट कभी नहीं करोगे। तो मिलते हैं अगले कॉन्सेप्ट के साथ बहुत जल्द। एंड जाते जाते मैं आपसे बोल दूं, प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कुछ कमेंट कर दीजिएगा, सो that हमारी टीम का मनोबल बढ़ता रहे। मैं तो आकर रिप्रेजेंट करता हूं, टीम बहुत पीछे से फाइट करते रहती है, तो टीम के लिए, अपने प्रिपरेशन के लिए जस्ट एक क्लिक, एक कमेंट में आपका कुछ TIME नहीं जाएगा। लेकिन जो भी अगर आपको लगता है कि TIME जाता है तो पूरा TIME आप डाल दीजिए प्रिपरेशन में। So this one is the outcome, जो बहुत इंपॉर्टेंट आउटकम है। मैं मिलता हूं अगले कॉन्सेप्ट वीडियो के साथ बहुत जल्द या कुछ इन्फॉर्मेशन के साथ। माई सेल्फ Amiya, देते हैं अपना बेस्ट, आप दीजिए अपना best, and let's crack the examination. God bless you, happy learning and bye bye.